ये हेल्दी और टेस्टी नाश्ता आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो, ब्रेकफास्ट के लिए बहुत अच्छा। Hello everyone, Radhe Radhe, good morning मेरी बाटी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और चलिए आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी से ब्रेड पकौड़े। और एक ही स्टफिंग से हम आपको ना आज तीन डिज़ाइन में बताएंगे। आप अपने अकॉर्डिंग उनको जो है शेप दे सकते हो और बहुत तरीके से बनते हैं, लेकिन उनमें से एक तरीका हम आज आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन आपको तीन शेप में बना के दिखाएंगे, जो कि आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो, ब्रेकफास्ट में बना सकते हो और इवनिंग स्नैक में भी बना सकते हो। बहुत ही टेस्टी हैं, प्लस हेल्दी भी हैं और प्लस आपकी भूख को भी मिटाएंगे। बहुत ही टेस्टी से चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हमारे आलू बॉयल हो चुके हैं और मैंने बॉयल आलू को मैश कर लिया है और फिर कढ़ाई में रख, मैंने ऑयल गरम किया है, थोड़ा सा एक चम्मच जीरा ऐड किया है, छोटी एक चम्मच करी पत्ता ऐड किए हैं और मैंने बारीक चॉप किया हुआ प्याज ऐड कर दिया। प्याज को थोड़ा सा भून लिया और फिर मैंने हल्दी पाउडर थोड़ा सा और थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड की है और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है और थोड़ा सा चाट मसाला ऐड किया है। आप चाट मसाला की जगह अमचूर पाउडर भी कर सकते हो, जो आपको इजी लगे। आपको अगर चाट मसाला करना है तो कर दीजिए, नहीं तो अमचूर पाउडर कर दीजिए, कुछ भी कर दीजिए जो भी अवेलेबल हो। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। मैश करते हुए अगर आलू का कोई बड़ा पीस है उसको मैश कर दीजिए और मैश करते हुए मिक्स करेंगे। हरा धनिया ऐड कर दिया है और थोड़ा सा पनीर ऐड कर दिया है, जिससे हमारी जो ब्रेड पकौड़े हैं वो उनके जो टेस्ट में ना चार चांद लग जाएंगे और प्लस हेल्दी भी हो जाएंगे बहुत ज़्यादा। तो थोड़ा सा मैंने पनीर को ग्रेट करके ऐड कर दिया है। अब चलिए, तो जो स्टफिंग है वो हमारी ठंडी भी हो चुकी है। अब मैंने ब्रेड को लिया है और ये हमारी जो ना आटा ब्रेड है ब्राउन वाली, आप कोई सी भी ले सकते हो। तो हम ये जो आलू की स्टफिंग है इसको अच्छे से हम ब्रेड के ऊपर लगा लेंगे। आप चाहो तो इससे पहले सॉस भी लगा सकते हो, ब्रेड पे चटनी भी लगा सकते हो, पर मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाए हैं, लेकिन टेस्ट बहुत गजब का था। अगर किसी मेहमान के आने पे अगर आप बनाएंगे ना, तारीफ़ के पुल ही बांधेंगे। तो मैंने <clears throat> दूसरा ब्रेड उसके ऊपर रख दिया है, अच्छे से स्टफिंग फैला के पूरे ब्रेड पे, और मैंने इस तरीके से पहले इसको कट किया।
और उसके बाद हम इसको दूसरी साइड से भी कट कर देंगे। तो ये हमारे मिनी ब्रेड पकौड़ा हो जाएँगे। क्योंकि जो अगर हमारा ब्रेड का पीस बड़ा है ना तो केवल दो पीस में ना काफ़ी बड़ा बड़ा हो जाता है। तो ये अगर इस तरीके से आप कट करेंगे तो ये मिनी ब्रेड पकौड़ा, इनका साइज़ बहुत परफेक्ट रहता है, सेकने में भी बहुत ठीक रहता है और प्लस खाने में भी, प्लस टिफ़िन वगैरह में रखने के लिए भी। फिर आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है आपको कितना बड़ा रखना है, उसी हिसाब से आप शेप दे दीजिए। तो मेरा पीस जो है ब्रेड बड़ा है तो मैंने इस तरीके से ही बनाया, लेकिन आपको बना के दिखा रही हूँ। और इस तरीके से भी बना सकते हो आप, केवल दो पीस करके एकदम सीधा सीधा हमने कटिंग की हुई है। अब चलिए तीसरी शेप भी दिखाते हैं। शेप तो बहुत तरह की बनती हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप बना सकते हो। तो ये देखिए तीसरी शेप हमारी ये हो गई है ना। तो इसी तरीके से मैंने जितने भी मुझे बनाने थे मैंने कटिंग कर ली है सभी की स्टफिंग लगाने के बाद। अब चलिए बनाते हैं घोल। तो मैंने ये लिया है बेसन और मैंने इसमें ना दो चम्मच अरारोट पाउडर भी मिक्स किया है, उसकी क्लिप पता नहीं कैसे आ, मिस हो गई है। और मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है, थोड़ी सी हींग ऐड की है और आधा चम्मच मैंने अजवाइन को थोड़ा सा हाथों से रगड़ के मसल के थोड़ा सा ऐड किया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए सभी को मिक्स करेंगे। दो पिंच मैंने इसमें बेकिंग पाउडर भी ऐड किया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसलिए मिक्स करेंगे क्योंकि घोल को तो हमें पतला रखना है, ज़्यादा थिक नहीं रखना है। थोड़ा थोड़ा पानी इसलिए ऐड करेंगे ताकि हमारे घोल में लम्स ना हो। तो देखिए दो पिंच मैंने बेकिंग पाउडर ऐड कर दिया और अच्छी तरह से इसको हम थोड़ा सा फेंट भी लेंगे जिससे हमारा जो घोल है वो थोड़ा सा फिल्फी हो जाए। तो अच्छे से देखिए हमने इसको फेंटते हुए मिक्स करते हुए एक घोल तैयार कर लिया है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं हमें रखना है, बस इतना रखना है कि हमारा जो ब्रेड है वो उसमें अच्छे से डिप हो जाए, हल्की सी कोटिंग हो जाए उस पर, हल्की सी कोटिंग, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है। देखिए और इस तरीके से पहले ऑयल गरम कर लेंगे कढ़ाई में और इस तरीके से हमारा जो ब्रेड पकौड़ा है उसको हम इसमें डिप करेंगे और डिप करके कढ़ाई में गरम तेल में ऐड करेंगे। और ऑयल ना बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और लेकिन मीडियम होना चाहिए और मीडियम फ्लेम पे ही हम गैस को रखेंगे।
फिर इसको धीरे से चला देंगे, पलट देंगे, जिससे हमारा जो दूसरी साइड भी सिक जाए अच्छे से और इनको हम क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे इस तरीके से। तो हमारे जो ब्रेड पकौड़ा थे वो अच्छे से सिक चुके हैं और मैं इनको कढ़ाई से बाहर निकालूंगी और जो हमारे बचे हुए हैं ना उनको भी इसी तरीके से हम डिप करते हुए कढ़ाई में ऐड करेंगे और सेक लेंगे सभी को, जितने भी हमने बनाए हैं। आपको अपने हिसाब से जितने भी बनाना है आप उतने बना सकते हैं फैमिली मेम्बर के हिसाब से। और इसी तरीके से आप बनाइएगा, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। सभी को घर में बहुत पसंद आने वाले हैं और मेहमान को एक बार बना के ज़रूर खिलाइएगा, आपकी तारीफ़ के पुल बांध के जाएंगे। सिंपल से सादा से हमारे ब्रेड पकौड़ा इतने टेस्टी बनेंगे कि आप बिलीव नहीं कर सकते। बच्चे भी बहुत प्यार से खाएंगे। अगर आप बच्चों के टिफ़िन में रखेंगे तो टिफ़िन फिनिश ही होके आएगा। और आप किसी भी चटनी के साथ, चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो मैं तो जा रही हूँ खाने और आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और आप भी बनाइए और एंजॉय करिए। Thank you, bye bye.